हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास फर्स्ट का chapter number nine and the chapter name is data handling. तो बच्चों, आज हम डाटा हैंडलिंग किसकी मदद से करने वाले हैं? आज हम डाटा हैंडलिंग शेप्स की हेल्प से पढ़ने वाले हैं। तो बच्चों, आपने शेप्स पढ़ी होंगी, triangle, circle, rectangle and square पढ़ी होंगी ना? तो मैं आपको बता देती हूँ हमारी शेप्स कौन कौन सी हैं। तो बच्चों, जब ऐसी शेप होती है जिसमें थ्री साइड्स होती हैं, वन टू थ्री, तो इस शेप को हम बोलते हैं ट्रायंगल। क्या बोलते हैं? ट्रायंगल। ओके, नेक्स्ट, और कोई शेप आपकी सर्कल होती है, मीन ऐसे गोल होती है, वो कहलाती है हमारी सर्कल। इसकी कोई भी साइड नहीं होती है। ओके, तो ये क्या कहलाती है हमारी सर्कल। नेक्स्ट स्क्वायर। स्क्वायर क्या होती है? जिसकी हमारी फोर साइड्स क्या होती हैं? इक्वल होती है। मीन्स ये साइड और ये साइड और ये और ये, ये सब आपस में क्या होती हैं? इक्वल होती हैं। कैसे? अगर ये वन सेंटीमीटर है तो ये भी वन सेंटीमीटर होगी, ये भी वन सेंटीमीटर और ये भी वन सेंटीमीटर। तो ये क्या कहलाता है हमारा स्क्वायर। ओके, जिसकी फोर साइड्स इक्वल होती हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास रेक्टेंगल। और रेक्टेंगल कैसी होता है? रेक्टेंगल की भी कितनी साइड्स होती हैं? वन टू थ्री फोर। इसमें क्या होता है? इसमें टू साइड्स इक्वल होती हैं। ओके, जैसे अपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं, ये वाली साइड्स और ये वाली साइड दोनों क्या होंगी? एक दूसरे के इक्वल। मीन्स ये टू सेंटीमीटर है तो ये भी कितनी हो सकती है? टू सेंटीमीटर। और ये वन सेंटीमीटर है तो इसके सामने वाली जो साइड है ये भी कितनी होगी? One centimetre. Means opposite sides are equal. Okay, तो ये कहलाएगा हमारा रेक्टेंगल। ओके, नाउ आपको यहाँ पिक्चर दी हुई है, इसकी हेल्प से हम डाटा हैंडलिंग करने वाले हैं। तो आपको यहाँ पर पिक्चर दी है तो काउंट करेंगे शेप्स कितनी कितनी है। ओके, तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन बोला है count the shapes in the above picture. आपको यहाँ पर इन शेप्स को काउंट करना है, ये कितने कितने हैं। तो फर्स्ट आपको ये शेप कौन सी दी है, मैंने बताया था वन टू थ्री, जिसकी थ्री साइड्स होती हैं वो कौन सी होती है हमारी ट्रायंगल, है ना। तो आपको यहाँ पे काउंट करने हैं कि हाँ इस पिक्चर में कितने ट्रायंगल है। चलिए स्टार्ट करते हैं। One two three four five six seven eight.
ये भी एक ट्रायंगल है नाइन, ये भी एक ट्रायंगल है टेन, ये भी एक ट्रायंगल है eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Okay, अब यहाँ पे भी देखते हैं और कहीं है। सिक्सटीन तो ये हो गए हैं, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty one and twenty two. तो हमारी जो ट्रायंगल है वो कितनी है? Twenty two. ओके, नेक्स्ट है हमारे पास सर्कल। तो हम देखते हैं हमारे पास कितने सर्कल्स हैं। One, two, three, four, five, six, seven, eight. तो कितने सर्कल्स है टोटल? एट। ओके, नेक्स्ट अभी कौन सी शेप है हमारी? वन, टू, थ्री, फोर, और इसकी क्या है? फोर साइड्स क्या है? इक्वल है। तो कौन सी है? स्क्वायर। तो देखते हैं यहाँ पे कितने स्क्वायर्स हैं। One, two, three, four, five, six, seven. तो ये कितनी है? सेवन। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे सेवन। ओके, नेक्स्ट अब हमें कौन सी शेप दी है? रेक्टेंगल। तो काउंट करते हैं रेक्टेंगल कितने हैं। One, two, three, four, five, five है। ओके, अगेन काउंट करते हैं। वन, टू, थ्री, फोर और ये बड़ा सा ये क्या है? फाइव। तो टोटल रेक्टेंगल कितने हैं यहाँ पे? फाइव। ओके, तो ट्रायंगल है ट्वेंटी टू एंड सर्कल है एट और स्क्वायर है हमारे पास सेवन और रेक्टेंगल है हमारे पास फाइव। ओके, अब यहाँ पे अगेन एक क्वेश्चन पूछा है। क्वेश्चन क्या पूछा है आपसे? पहले हम इनको दोबारा अगेन इनको क्या कर लेते हैं? फिल कर लेते हैं। ओके, तो ये थे हमारे पास ट्वेंटी टू, ये थे हमारे पास एट, ये थे हमारे पास सेवन और ये थे हमारे पास फाइव। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है, वो क्वेश्चन क्या पूछा है? Name the shapes that occurs the most. आपको उन शेप का नाम बताना है जो सबसे ज़्यादा है इस पिक्चर में। तो देखिए कौन सबसे ज़्यादा है? ट्रायंगल है ट्वेंटी टू, सर्कल है एट, स्क्वायर है सेवन एंड रेक्टेंगल है हमारे पास फाइव। तो कौन सा ज़्यादा हो गया? ट्रायंगल। तो आप लिख सकते हैं यहाँ पे ट्रायंगल जो है वो सबसे ज़्यादा है। तो लिख ट्रायंगल की स्पेलिंग लिख लेंगे, T R I A N G L E, triangle. Okay, next इसमें पूछा है that occurs the least. Least means होता है सबसे कम। तो कौन से ऐसे शेप है जो सबसे इस पिक्चर में बहुत ही कम थी, वो कौन सी हमारी? देखिए ट्वेंटी टू है, सेवन है, एट एंड फाइव है। तो ये कौन सी है? रेक्टेंगल। तो यहाँ पे आप लिख लेंगे rectangle, R E C T A N G L E, rectangle. Okay, तो ऐसे आप इनकी स्पेलिंग यहाँ पर लिख लेंगे। तो नाउ आपको इन सबको ऐसे यहाँ पे फिल कर लेना है। ओके, नेक्स्ट है these children are friends. यहाँ पे जो यहाँ पे चिल्ड्रंस के नेम दिए हैं ये सब क्या है, फ्रेंड्स हैं। Count the number of letters in each name word. आपको हर एक नेम के, हर एक नेम में देखना है कि कितने कितने लेटर्स आ रहे हैं और उनको यहाँ पर इस बॉक्स में फिल करना है। तो यहाँ पे नेम्स दिए हुए हैं, नंबर ऑफ लेटर्स, कितने नंबर ऑफ लेटर एक के नेम में आ रहे हैं, तो आपके, आपको उन्हें काउंट करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यस, फर्स्ट आपको नेम दिया है S A L M A, Salma. पर लेकिन हमें इनके नेम रीड नहीं करने, हमें क्या करने, इनके लेटर्स को काउंट करने हैं। तो काउंट करते हैं वन टू थ्री फोर फाइव। तो यहाँ पे कितने लेटर्स हैं, फाइव। तो आप यहाँ पे लिख लेंगे फाइव। ओके, यह है इसका। नेक्स्ट है, इसमें कितने काउंट करते हैं, one two three four five six. तो यहाँ पे कितने हैं, six. Next one two three four, यहाँ पे कितने हैं, four. Next one two three four five six, तो यहाँ पे कितने हैं, six. Okay, next one two three four five, यहाँ पे कितने हैं, five. Next one two three four, यहाँ पे कितने हैं, फोर। तो आपको यहाँ लिखना है four. Next one two three four five, यहाँ पे कितने लिखना है आपको, five. Next one two three four five, यहाँ पे भी कितने हैं आपके, five. And now last one two three four, यहाँ पे कितने हो जाएंगे, फोर। तो यहाँ नाउ आपको यहाँ पे कुछ क्वेश्चन पूछे हैं। यहाँ पे पूछा है how many names have four letters, कितने नेम में आपके फोर लेटर्स आ रहे हैं। तो अभी आपने काउंट किए तो देखते हैं किस किस में फोर आ रहे हैं। यहाँ तो फाइव आ रहे हैं, नहीं यहाँ सिक्स, यस यहाँ पे फोर आ रहे हैं, वन, और कहाँ पे फोर आ रहा है, यस टू, और यहाँ पर थ्री। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री। तो हम यहाँ पे लिख लेंगे थ्री, थ्री स्टूडेंट्स के नेम में क्या आ रहे हैं, फोर लेटर्स आ रहे हैं। नेक्स्ट है how many names have five letters, कितने ऐसे नेम हैं जिनमें फाइव लेटर्स आ रहे हैं। तो देखिए हमने लिखे हैं सामने ना, तो यहाँ पे one two three four, four ऐसे स्टूडेंट्स हैं, ने, फ्रेंड्स हैं जिनके नेम में कितने लेटर हैं, फोर, सॉरी फाइव लेटर्स हैं, फोर ऐसे, ऐसे फ्रेंड्स हैं।
नेक्स्ट है how many names have six letters. कितने नेम ऐसे हैं जिनमें सिक्स लेटर आ रहे हैं? देखिए सिक्स कहाँ कहाँ आ रहा है? वन और टू, ओनली टू टाइम्स। तो यहाँ पे लिख लेंगे टू। ओके, बनाते टू। नेक्स्ट है how many times S comes in all the names taken together. इन्होंने कहा है सभी के नेम को चेक करना है और देखना है एस किस किस के नेम में आ रहा है। तो कितने टाइम्स आ रहा है देखते हैं, चलो देखते हैं इनमें एस कहाँ कहाँ पर है। तो एक ही है one two three four four, तो इट्स मीन्स कितने हैं एस फोर, तो यहाँ लिख लेंगे फोर। अब इसे पूछा है how many times A comes in all the names taken together, कितने ऐसे नेम हैं जिनके उसमें ए आ रहा है। तो काउंट करते हैं, one two three four five six seven eight nine, nine. A कितने बार रिपीट हो रहा है? नाइन। तो यहाँ पर आप लिख लेंगे नाइन। तो आपको इन्हें ऐसे ही अच्छे से फिल कर लेना है। ओके, तो आप इसे फिल करेंगे again. Okay students, have a good day.